आप हमारे भी लल्ला का नामकरन कर दो नौ उत्री ये क्या क्या रही हो तुम पिंति कर रही हूँ अब मेरी जे आगरा अस्विकार मति करो आप दोनों भाईयों का नामकरन एक साथ हो जाएगो कितने प्यारे और निर्दोष बालक हैं उन दोनों को देखकर गुरुदेव के आखों में आसो क्यों आ गए ये क्या कर रहे हैं रिशीवर संभालिए अपने आपको नहीं तो मेरा रहस्या खुल जाएगा आज अरे रिशीवर हाथ मत जोड़िये इससे पहले की गड़बर हो जाए अपनी नमस्कार मुत्रा को आशिरवात मुत्रा में बदल दीजिए बात को समझेए मैंने ये अफ्तार मैया और लल्ला के अत्वत संभंद का अनुभव करने के लिए लिया है और आपकी भावुक्ता के कारण यदि मैया को मेरा सत्य पता चल गया तो ये संभंद ही बदल जाएगा झाल झाल अब आप सब को जान चुके हैं रिशिवर इसलिए अब मेरे सामने हाथ जोड़कर पेरे सत्य को उजागर मत कीची अपने शिश्य वसुदेव के पुत्र के रूप में मुझे आशिरवात नीची आप महुन क्यों? और आपकी आँखों में यह आशू सब कुछ ठीक है ना? आप तो आप हमारे लल्ला का नामकरन करोगे ना? इन दोनों का नामकरन करना मेरा सवभाग होगा पुत्री परन्तो यह गोपनी रूप से करना होगा अवश्य ही स्वामी का आग्रह होगा ताकि कंस की पुरी दृष्टी हमारे पुत्र पर ना पड़े अपनी संतान का नामकरन संसकार करना एक मा के लिए उत्सब से कम नहीं होता है पर यह छुपकर करना होगा आप दोनों को सुईकार तो है ना? जैसी आपकी आग्या गुरुदे? स्विकार है गुरुदे तो फिर कहां करना है हमें नामकरन का प्रबंद? गुरुदेव मंदेर सही रहेगो उससे पवित्रिस्थान तो हो ही नहीं सकता है जैसी वर आप तर एक बिस्राम कीजिए हम लोग प्रबंद करते हैं मैं कुछ समय इन बालकों के साथ व्यतीत करना चाहूँगा जैसी तो इनका स्वभाग क्यों होगा? हमें आग्या तीछे प्रभू स्वयम भगवान होकर भी आपको बंदी ग्रह में जन्म लेना पड़ा अब अपनी मा को छोड़कर दूसरी मा के यहां पलना पड़ रहा है जब से गोकुल आये हैं छुप छुप कर रहना पड़ रहा है इतनी नन्ही सी अवस्था में दुष्ट कंस के कितने ही आक्रमणों का सामना कर चुके हैं आप और जिस उत्सम में सभी सप्तृषियों और सभी देवी देवताओं को साक्षी बन कराना चाहिए उस नामकरणु सबको यहां एकांत में करना पड़ रहा है क्यों प्रभू इतने कष्टों को सह कर यह अवतार क्यों लिया है आपने दुष्टों का नाश करने के लिए धर्म की स्थापना करने के लिए और सबसे अधिक मैया की ममता का अनुभव करने के लिए पर इसके लिए इतने कष्ट मानव जीवन लिया है तो कश्टो उठाने ही पड़ेंगे रिशीवर मानव जीवन की आच जला रही है फिर भी आप मुस्कुरा रहे हैं प्रभू ये कैसा अनोखा अवतार है आज में जलकर भी यदि मैं नहीं मुस्कुराऊंगा तो अपने भक्तों को क्या शिक्षा दूँगा मैं आज एक कंस का प्रकुप है बविश्य में सहचरो कंस होंगे और आने वाले युगों में होंगे अंगिनत कंस उस समय मेरे भक्तों को पता होना चाहिए कि अपने कश्टों को कैसे सहना है और धर्म की पत पर अडिक कैसे रहना है आप धन्य हैं प्रभू देखास्ती जब से हैं तहारता है तुबन के सभी जीव जन्तु इकठे हो ही चाते हैं वो सम जो मेरा विश्वास पात्र होने का अधिकार और ये सिहासन पाना चाहते हैं सामने आएं बुद्धी के बिना बल अपंग होता है महराज और मेरे पास बुद्धी और बल दोनों है आपके बल आदेश दीजिए किसका संगहार करना है सारी तैयारी हो गई आप गुरु देख को बुला लो मैं रोनी जिज्जे और बालकों को ले आती हूँ यसुदा तुम रूस्ट तो ना होना मतसे मैं भला रूस्ट क्यों होने लगी आज कि सुद मोर्थ पे हो रहे हैं तो इससे पहले जिपीच जाए जाओ कि आप ही बुला लो यहां सब के सब एक से बढ़कर एक है तो फिर अपने कारे के लिए किसका चुनाओ सबसे पहले का मेरा सामर्थ्य तो आपने अभी तक देखाई नहीं माराज चुट की बजा कर शत्रों का विनाश कर सकता हूं मैं कि आपने तो बताए ही नहीं कि करना क्या है वद्ध वद्ध करना है एक नवजात बालक का वद्ध उसे साधारण बालक मत समझना गोकुल में नंद के घर पल रहा वो बालक विश्णो का अवतार है क्या हुआ इतना सन्नाटा कि इंचा गया ख्यमा कीजे महाराज पर मैं नंद के बालकों के साथ हैंसा नहीं करदा क्रिष्णु अवतार पड़ा चलिया है महाराज मैं उसका मुक्पी नहीं देख ला जाता जाने दो इन्हें ऐसे भी सिहासन के लिए मुझे कायरों की कोई आवश्यक्ता नहीं जाने दो तुर जाने तुर जाने तुर जाने तुर जाने क्या कहा था मैंने मैंने कहा था केवल वहीं आएं जिनके हिर्दे में साहस का जौला मुखी धधकता हो जिनकी तनवारें परवतों का सीना चीरने के लिए व्याकुल हो जिनकी संकल्प शक्ति इतनी दिर्ड हो कि वो मृत्यू मृत्यू स्वटक कर ले जें वही होगा इस सिंघासन का असली अधिकारी महराज ना तो आपके दिये इस सम्मान का कोई मुल्य रह गया है और ना ही आपके भाय का अभी अभी आपने ही कहा था न कि जब वन में कोई सिहद हारता है तो उस वन के सभी जीवजन्तू एक जगा इकत्रित हो जाते हैं परंतू उसी वन में जब कोई बबर सिहद हारता है तो वही जीवजन्तू भाय के मारे इधर उदर भागने लगते हैं निश्चित ही वो बालक इन सब के लिए बबर सिह बन चुका है उसका भाय हमारे समराज्य की नीव हिला रहा है माराज हे नारायन मेरा मार्ग दर्शन कीजिए हे मासरस्वती मुझे आशिरवाद दीजिए ताकि मैं दोनों बालकों के लिए सर्वुत्तम नामों का चुनाओं कर पाऊं आपके पुत्र को बड़े भाई के करतव का निर्वाह करना है और इस दायत्व को प्रभु श्री राम से अच्छा किसने निवाया है जैसा अटूट संबंध उनका अपने भाईयों के साथ था मैं श्री नारायन से प्रातना करता हूं कि वैसा ही प्रेमपूर्ण संबंध इसका भी अपने चोटे भाई के साथ हो इसलिए इसका नाम राम हो इसलिए इसका नाम बड़े भाई में आदर्श नियाय संकल्प बल के साथ शारिरिक बल भी होना चाहिए मैं देख पा रहा हूं ये बालक इन सब बलों के लिए जाना जाएगा है इसलिए जो नाम इसके व्रेक्तित के लिए सबसे उचित है वो है बलराम तो फेर उसका नाम पल पल राम रखना जब इसके जन्म की सूचना देने में वसुदेव भहिया के पास मतुरा गया था तब उन्होंने भी यही नाम रखा था बलराम ये संयोग नहीं नाराइन की इच्छा है नंदराज बलराम से अधिक उप्युक्त नाम इस बलराम के लिए कुछ और हो ही नहीं सकता है पर मैं तो दाओ कहकर ही बुलाओंगा इन्हें बल दाओ सुना पुत्र आज से तुम्हारा नाम होगा बलराम बलराम खुरुदेर कितना अध्वत नाम ती हो है आपने से अब मेरे लल्ला को भी ऐसा ही कोई उत्तम सा नाम दे दू ये कठिन दायत्व आपने ही मुझे सौपा है प्रभूंग इससे निभाने की शंता भी आप ही देजिए प्रभूंग कच्छिन शिर्ण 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 है वार ज्यंट शिर्ण है । । । । ॥ । । । । । । । प्रिस्टिन शुन Все लिश्टिन शुनात कि शुने लिश्टिनों कि शुने अरे जिडिन शुने है जारेकी कि शुने शुने है, जूम है,न से लिश ouais से रहे Massachusetts कि शुने जुने है तो ठी है झाल! कर दो । क्रिश्न कोई साधरन शब्द नहीं है यह अनेक विशेष्ताओं से भरा हुआ है कब अना है कमलकान से अर्थाद वो जो श्री पती विश्नों जैसा हो री री की उत्पत्ती हुई है श्री राम से अर्थाद वो जो सब के हिर्दय में बस जाए श्र एश्वरी के स्वामी विश्नों के लिए अर्थाद वो जो समरिद्धी लेकर आए और ना ना है नर्सिंग के लिए अर्थाद वो जो रक्षा करे और अंत में आकार की मात्रा सूचक है अगनी देव का अर्थाद वो जो स्वयन तपकर सब को पवित्र करते सवयाद एला के सवयाद वो जो समरी वो जो जो üzल यो स्वामी देवाद journée स्वयरी के सकते आज से तुम्हें सारा संसार जिस नाम से पहचानेगा वो नाम है कृष्ण वो नाम है कृष्ण वो नाम है कृष्ण कृष्ण आज सार्ण परा संसार जिस नाम है कृष्ण ग्रिश्न, ग्रिश्न, ग्रिश्न असुरी कारिये करने वालों के लिए क्रिश्न नामकार्थ एक और भी होगा वो घनी अन्धेरी रात जिसमें इसने जन्म लिया पर इससे जो प्रेम करते हैं उन सभी के लिए कृष्ण नामकार्थ होगा अतुल्ली सुन्दर्ता और अथा प्रेम इन दोनों विशेस्ताओं का साख्षात स्वरूप होगा ये क्रेशन अतुल्ली सुन्दर्ता और अप्रेम